नवस्कार दोस्तों तो आज हम बात करने बाले हैं कि चाय हमारे लिए स्वास्त के लिए कितनी खतरनाख होती है हमें पता होने के बाब जोगी हम इसका सेवन करते हैं और हमारे लिए कितनी ही डेंजर होती है इसके बारें बताते हैं किस पिरकार हम हर 32 चाय का सेवन सोगे उठते ही खाली पेट इस चाय का सेवन करता है और जो kidney patient होते हैं उनके लिए भी बहुत टेंजर होती है या क्या होती है हमारे boy problem खड़ी कर देती है और patient को acidity जैसी problem हो जाती है जिससे चाय हमारे लिए बहुत ही enzyme और heart stroke problem की संभावना अधिक रहती है किडिनी की working capacity कम हो जाने के कारण क्या होता हमारे बोडी में कैफिन नामक जो हर्मोस होता हो फिल्टर नहीं कर पाती है चाय में मौझूद कैफित blood pressure बढ़ाने का काम करती है चाय पीने से जहां heart attack की बीमारी सबसे ज्यादा अधिक होन जादा आने की संभावना होती है मुटावा बढ़ने के कारण हाट अधिक की problem सबस्यादिक देखनों को मिलती है इसलिए चाय को हमें avoid करना चाहिए चाय को कम से कम पीनना चाहिए भले वह पेसेंट है किडिनी पेसेंट है नॉर्मल पेसेंट हो चाय को कम से कम ही मात्तरा मे पीना चाहिए और ना के बराबर पीना चाहिए अगर वीडियो पसंद आई तो हमारी चैनल को लाइक सब्सक्राइब एंड सेर करें